My dear students, इस वीडियो में आप जानोगे English की practice Set के बारे में, यानी जो ग्रामर से बहुत सारे क्वेश्चन रहेगा और पूरे के पूरे वीडियो आप देखना, आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। और आपकी school level, college level, competitive level जो एग्ज़ाम होती है उस एग्ज़ाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। ठीक है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना। फर्स्ट सेट है आपका स्क्रीन पर। First question is here, complete the following sentence with the correct option. बहुत ही ईजी है। She has been teaching dash 2005। इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा वो आपको स्क्रीन पर चार ऑप्शन आपको दिख रहा है, right. From, since, for, in. आपने सेंटेंस देख के समझ गया होगा कि यह प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का है, और आपको उसमें याद भी होगा कि duration of time, point of time, ये सब आप उसमें पढ़े थे हो, और उसमें दो चीज़ का यूज होता है, फॉर, सिंस, राइट। तो यदि फिक्स टाइम रहता है तो आप उसमें सिंस लगाते हो, राइट। यदि टू डेज़ है, थ्री मंथ्स है, then for लगाते हो। Then इसके करेक्ट आंसर क्या होगा, बी, राइट। अब आप नेक्स्ट में खुद कोशिश करना आंसर देने के लिए। Choose the correct answer. Answer ऐसे आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, आपको पता चल गया कि करेक्ट सेंटेंस कौन सा है। The petrol is sold by a litre, petrol is sold by litre, petrol is sold by a litre, petrol is sold by the litre. Correct answer is A. जब भी हम मटेरियल नाउन को, अनकाउंटेबल को हम नापते हैं तो अ लीटर, केजी को, मिलीलीटर को हम सही तरीक़ा से यूज करते हैं। Third is choose the right option to fill in the blank. क्या होगा correct answer? I dot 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 my homework when the lights went out. मैंने क्या किया, कंप्लीट किया कि जब मेरा गया था, या करूँगा, या कर रहा था, क्या होगा? ओके, तो जब लाइट गया था तो आप क्या कर रहे थे, वर्क कर रहे थे, यानी पास्ट कंटिन्यूस टेंस का यूज करोगे, right. That means I was doing my homework. Okay, मैं किया था और लाइट चला गया, ऐसा हो नहीं सकता है, यानी उस समय आप क्या करते हो, कंटिन्यूस कर रहे थे, वर्क आपका कंटिन्यूस में था, उसके बाद लाइट चला गया था, right. Four number question is here, choose the phrase opposite in meaning to the words bold in the following sentence. यानी आपका जो सेंटेंस है, he is fat and flabby but his son is, क्या होगा, यानी आपका जो ब्लू कलर में है वह फैट और फ्लेवी है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, सी आपके स्क्रीन पर है ऑलरेडी। और फैट मीन्स आप जानते हो एंड फ्लेवी मीन्स क्या होता है, जो पूरे ही कोमल हो, दुर्बल हो, वो आपका हिंदी में यहाँ नोट्स आपको हेल्प कर गया। Choose the correct meaning bold का। पहले सेंटेंस आप अच्छा से पढ़ लीजिए। It was an exciting match full of suspense. Both teams were well matched and fought tooth and nail, tooth and nail from start to finish. यानी शुरू से अंत तक उन्होंने जो मेहनत किया उसके लिए है, और उस बेस पर आपको आंसर आपके स्क्रीन पर हेल्पफुल हो जाएगा कि यहाँ पर जो नोट में है वो हिंदी में है, आपको और समझ में आएगा। They played well, they played with every ounce of strength they had. Correct option is B. For tooth and nail, ये टूथ एंड नेल जनरली लोग बोलने में भी यूज करता है, राइट। तो टूथ एंड नेल मीन्स होता है जनरली कि जी जान से। अब for to tooth and nail means ये हो गया कि जी जान से लड़ना, यानी बहुत करी पूरे पता है एरी चोटी कर देना, तो उन्होंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत किया। Now six is come to my party dot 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 Saturday night, at है, ऑन है, इन है, फॉर है। तो यदि, यदि कभी भी डे रहे और उन पे रखिए कि सैटरडे को मंडे को आता हूँ, तो आप लोग जनरली यूज करते हो, बोलने भी किया करो on Monday, on Tuesday, right. यदि टाइम दिया रहे ए एम पी एम तो होगा एट, राइट। यहाँ पर सैटरडे है तो क्या होगा, on Saturday. Next question is choose the correct option sentence. The doctor has been living here from. मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में आपको कुछ बताया था, आपको याद करना है कि 2005, 2005, 2005, 2005 सभी में है। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट क्वेश्चन से यहाँ पर रिलेट कर लीजिए तो सही होगा since 2005। Pick out the right word. Occasionally, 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 occasionally. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके competitive exam के लिए, यानी जो स्कूल लेवल पर होता है वो भी, और कोई आप competitive exam भी करते हो तो स्पेलिंग को आपको खास करके देखना है, राइट। ऐसे आप पूरा देखिए, आपको पूरा मिलता जुलता आएगा, नज़र आएगा सब। उसमें मोस्टली क्या कर दिया गया है, फर्स्ट ए और बी ये दोनों में थोड़ा डिफरेंट है, राइट। और सी और डी में देखिए सी सी का डिफरेंट है, राइट, सेम नहीं है, आप कंफ्यूज ना करें, सेम नहीं है। फर्स्ट में डबल सी और डबल एस भी है, और बी में डबल सी नहीं है, राइट। तो इससे क्या करना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा वर्ड का स्पेलिंग को देख करके, राइट। ऑनेस्ट का एंटोनिम्स क्या होता है, ये आप बहुत ईजी है, ऑनेस्ट और dishonest. Ten number question is fill up करना है। Of Kartik and Urmila the dash is a more versatile singer. Correct option is latter, L A double T E R, right. Latest earlier नहीं होगा। लेटर मीन्स क्या होता है, जो बाद में। आप लेटर वर्ड का यूज दूसरा जगह भी करते हैं, later on I will discuss, I will message later on, right. इस तरह से आप लेटर ऑन मीन्स लेटर का आप यूज करते हो बाद में, राइट। इलेवन नंबर करेक्ट सेंटेंस को चूज सेलेक्ट करना है, कौन सा करेक्ट है। C number is correct, you have to read all questions, after that you have to put the correct answer. Now supply the correct form of the verb. Verb का जो करेक्ट फॉर्म होगा, हम्म, तो इट को क्या करना है, आपको दो चीज़ को ध्यान में रखना है, राइट, कि इज और वॉज दोनों सिंगुलर में है, हैज़ और हैव को ध्यान में रखना है कि हैज़ जो है आप सिंगुलर के साथ लगाते हैं और हैव जो है प्लूरल के साथ लगाते हैं, सब्जेक्ट के साथ, राइट, और आई के साथ लगता है। तो इस तरह से आप जब दोनों को एक साथ करते हो तो करेक्ट आंसर हो जाता है पास्ट, अ, प्रेजेंट परफेक्ट में it has rained, क्योंकि हैज़ हैव के बाद आप क्या करते हो, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करते हो। थर्टीन नंबर is blonde का फेमिनाइन जेंडर क्या होगा, B L O N D E, right. Now fourteen correct sentence you have to read first. Sentence कौन पूरे के पूरे रीड कर लीजिए। Mohan is the tallest student. अब टॉलेस्ट के पहले द क्यों लगाए, क्योंकि टॉलेस्ट जो है सुपरलेटिव डिग्री है, राइट। टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट। कुछ इसमें गलती है, something is wrong. One of this singular plural sets identify it. कुछ ना कुछ गलती है, देखिए कौन सा सिंगुलर प्लूरल में क्या है। Stimulus, stimuluses, the plural of stimulus is stimuli, right. Now I kept the flowers in a vase. आपको वॉइस चेंज करना है इसमें। The flowers were kept, the flowers were kept, क्योंकि I kept जो है वो पास्ट इंडेफिनिट का है और पास्ट इंडेफिनिट को आप क्या करो, आप फ्लावर्स को लिए उसके साथ प्लूरल है वेयर किए और वर्ब का थर्ड फॉर्म दिए, राइट। गेन का सिनोनिम क्या होगा, एंटोनिम सिनोनिम्स क्या होता है, सिनोनिम मीन्स होता है सेम वर्ड, एंटोनिम्स मीन्स होता है अपोजिट वर्ड। तो गेन माने भी होता है फ़ायदा करना, लाभ होना, और प्रॉफिट माने भी लाभ होना होता है। हम्म।
Fill in the blanks in suitable word. I am late for work, down quickly enough rarely. यानी आप I am down late होता ही नहीं है, क्विकली लेट होता ही नहीं है, क्विकली करेंगे फास्ट करेंगे, इनफ रेयरली मतलब कभी कभी आप लेट हो जाते हो काम के लिए। करेक्ट आंसर को चूज़ करना है कि जो कौन सी करेक्ट, uh, सेंटेंस है। फ्लावर्स स्मेल्स, फ्लावर स्मेल यानी आप वर्ब को सब्जेक्ट के अनुसार सिलेक्ट करते हो, right. The flower smells sweet. Sober का एंटोनिम्स क्या होगा? एगिटेट, एगिटेट, एगिटेट करना से बना हुआ है एगिटेटेड, राइट। इसको बोलते हैं एगिटेशन, यानी किसी को उत्तेजित करना, एगिटेट कर देना। Fill in the blanks with suitable article. अब आर्टिकल आपको याद होगा ए, एन और द। आइस के पहले क्या लगेगा? एन लगेगा। क्यों? क्योंकि आइस का साउंड जो है, प्रोनाउंसिएशन जो होता है वॉवेल साउंड है, ice, I C E, ice vowel sound है, तो उससे पहले क्या होगा? एन होगा। वाटर, वाटर, अब वाटर में क्या है, हम क्या लिखते हैं, आर्टिकल लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं? नो आर्टिकल लिखते हैं, वाटर में नहीं लिखते। अब बोलोगे कि आइस में लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं? वॉवेल साउंड है तो, तो वॉवेल साउंड में एन लगाते हैं, बट आइस को हम काउंट नहीं कर पाते हैं और काउंटेबल नाउन के पहले ही ए और एन लगता है, राइट। तो आइस को हम क्या कर सकते हैं, काउंट नहीं कर सकते हैं, वॉवेल साउंड है। Now water, water consonant sound है, बट यहाँ पर हम काउंटेबल नहीं है, इसलिए उसका आर्टिकल नहीं लगेगा। अब यहाँ पर आपको हिंदी में दिया गया है, आप उसका पढ़ सकते हो, आपके लिए हेल्पफुल होगा। Next question is find the subject in the given sentence. It is I who did this. Who, it is I who did this, who is subject. Select the appropriate meaning of idioms given below. Bolt from the blue, एक आइटम है, अब उसको सही मीनिंग आपको खोजना पड़ेगा। An unexpected disaster, bolt from the blue यानी जिसकी हम कभी कल्पना नहीं करते हैं और अचानक आ जाती है, right. From the meaningful word by the adding the prefix D I S. Prefix suffix आपके ग्रामर का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो प्रीफिक्स भी पढ़िए और सफिक्स भी पढ़ लीजिए, राइट। The D I S का प्रीफिक्स यानी आप पहले डी आई एस होना चाहिए, डिस और उसके आगे आपका वर्ड होना चाहिए। तो एग्री, डिस में एग्री करते हैं तो डिस एग्री हो जाता है। अब बोलोगे कि रिलीज रीज क्यों नहीं हुआ, कि रीज का कोई मीनिंग नहीं आता है। डिस्कार्ड, कार्ड एक वर्ब नहीं आ रहे हैं, बल्कि आप डिस्कार्ड वाला वर्ड यूज कर सकते हो, बना सकते हो, राइट। डिस्कस, कस नहीं होगा क्योंकि कस कोई मीनिंग नहीं है, राइट। तो disagree.
Transform the given sentence into assertive sentence. Assertive sentence, अब सेंटेंस, सेंटेंस का जो टाइप्स है उसमें आपको मिल जाएगा assertive sentence, negative sentence, interrogative sentence, इस तरह के जो जितने टाइप्स अलग-अलग वो आपको मिल जाएगा। तो असर्टिव सेंटेंस में आपको यूज करने बोल रहा है। क्वेश्चन क्या है असर्टिव सेंटेंस में यूज करने के लिए? How gorgeous is the sunset, right. तो जब आप इसे असर्टिव सेंटेंस में करते हो तो the sunset is very gorgeous, ऐसा क्यों बोला गया? हम्म, क्योंकि उसमें सब्जेक्ट से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद वर्ब या हेल्पिंग वर्ब के साथ साथ मेन वर्ब भी होगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा और फुल स्टॉप, क्योंकि असर्टिव सेंटेंस में हमारा सेंटेंस कंप्लीट होता है, राइट। इंटरोगेटिव में क्वेश्चन वाला आ जाता है, नेगेटिव में नेगेटिव वाला आता है। तो असर्टिव सेंटेंस में हमारा सेंटेंस पॉजिटिव होना चाहिए और कंप्लीट होना चाहिए। होप कि आपके स्क्रीन पर जो आपने 25 क्वेश्चंस देखा आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। Thank you.